नमस्ते, स्वागत है आपका tejasva chandel यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको sunscreen के बारे में। इसी के साथ ही एक बेहतरीन sunscreen का मैं रिव्यू भी करूंगा which is la shield की sunscreen gel। अब मैं आपको बता देता हूँ, sunscreen एक बहुत ही एसेंशियल पार्ट है when it comes to your skin care. आपको हर कोई बताता होगा कि sunscreen आपको लगानी ही चाहिए, क्योंकि sunscreen एक प्रोटेक्टिव शील्ड बना देती है आपके चेहरे के ऊपर, which protects you from UVA rays और यूवीबी रेज से, जो सन एमिट करता है आपके चेहरे की तरफ। इससे क्या होता है दोस्तों, जो सन से निकलने वाली UVA and UVB raises होती है, इससे आपके जो चेहरा है इसकी क्वालिटी खराब होती है। पहली बात तो स्किन की टेक्सचर खराब होता है, पोर्स खुलते हैं। जो मेन चीज है जो इससे सब लोग डरते हैं वो है स्किन कैंसर तक कर सकती है UVA and UVB raises. So इसलिए अपने चेहरे को प्रोटेक्ट करना आपके लिए बहुत जरूरी है। इसके साथ ही जो आपकी स्किन की एजिंग है ये उसका प्रोसेस बहुत ज्यादा तेज कर देती है। मतलब अगर आप तीस में है तो आप बहुत जल्दी आपकी जो स्किन है सैगी होनी शुरू हो जाएगी, बुढ़ापे की तरफ चलनी शुरू हो जाएगी। इसीलिए हम एक नॉन कॉमेडोजेनिक sunscreen को यूज करने की सलाह देते हैं ताकि आप इस तरह की प्रॉब्लम से बच सके। तो मैं आज रिव्यू करूंगा इस la shield के sunscreen gel का, जो कि रिकमेंड करा है मेरी डर्मेटोलॉजिस्ट ने, और मैं आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगा, कैसे यूज करना है वो बताऊंगा, और इसके जो चीज मुझे पसंद नहीं आई वो बताऊंगा। ये है मेरे पास 50 ग्राम का पैक, जो लगभग लगभग आपको छह सौ चौबीस रुपए का अमेजोन पे पड़ जाएगा। पैकेजिंग की बात करूँ तो आपको एक कार्डबोर्ड टाइप की पैकेजिंग में आपको देखने को मिल जाएगी, और हालांकि मैंने ये यूज कर रखी है, मैं पर्सनली यूज करता हूँ, तो दैट्स वाई इसका ये हाल हो रखा है। और अंदर से आपको कुछ इस तरह की sunscreen देखने को मिल जाएगी। पैकेजिंग ठीक ठाक लगी मुझे, ज्यादा प्रीमियम पैकेजिंग नहीं है, मैंने और भी sunscreen आती है उसको भी ट्राई करा है, लेकिन जादू इसके अंदर है, मैं बताता हूँ क्या। दोस्तों ये है SPF 40 with PA triple plus rating, और ये आपको UVA and UVB raises से बचाती है। It's a mineral based sunscreen. Mineral based sunscreen का मतलब होता है दोस्तों, जब UVA और यूवीबी रेज आपके चेहरे से टकराएंगी, ये एक मिरर का काम करती है। मिरर का काम कैसे करती है, जब आपके फेस से वो रेजेस टकराएंगी, ये उनको रिफ्लेक्ट बैक वापस से कर देती है। बेसिकली दो तरह की sunscreen होती है, एक होता है जो एब्जॉर्ब करती है, जिसे हम केमिकल sunscreen भी बोलते हैं, और इसके साथ ही दूसरी जो होती है फिजिकल एंड मिनरल sunscreen, जो कि इस तरह की होती है। इसमें एक और तरह की आती है दोस्तों, वो होती है सिलिकॉन sunscreen, वो भी इसी तरह का काम करती है, लेकिन उनमें बस वो जो बेस होता है उसमें सिलिकॉन पड़ा रहता है। अब मैं आपको फटाफट इसके इंग्रेडिएंट से रूबरू करा देता हूँ। दोस्तों जो सबसे पहला की इंग्रेडिएंट है इसका, उसका नाम है ऑक्सीटोनेट। ऑक्सीटोनेट आपने लगभग लगभग हर sunscreen में देखा होगा। इसके साथ ही ये आपके शैम्पू में भी पड़ा रहता है, और इसके साथ ही ये आपके लिपस्टिक्स में भी पड़ा रहता है। लगभग जितने भी कॉस्मेटिक्स की चीजें होती हैं ऑक्सीटोनेट उसमें पड़ा होता है। दोस्तों ये आपकी स्किन को यूवीबी रेज, खासकर यूवीबी रेज से जो आपकी स्किन बर्न होती है या सन बर्न भी जिसे बोलते हैं, उससे आपको प्रोटेक्ट करता है। दोस्तों इसका जो अगला इंग्रेडिएंट है उसका नाम है डाइथाइलामिनो हाइड्रोबेंजोल। इसको हम यूनिवल ए प्लस के नाम से भी जानते हैं। और ये क्या काम करता है, अगर ये केमिकल sunscreen में पड़ा है तो या तो ये अब्सॉर्ब करेगा सन रेजेस को, या फिर अगर ये इस तरह की sunscreen में पड़ा है तो ये रिफ्लेक्ट बैक करने का काम करता है। और ये आपको लगभग लगभग हर sunscreen में देखने को मिल जाएगा। इसका जो अगला इंग्रेडिएंट है उसका नाम है टाइटेनियम डाइऑक्साइड। टाइटेनियम डाइऑक्साइड आपने अक्सर नाम सुना होगा कि sunscreen में पड़ा होता है। Zinc oxide and titanium dioxide, ये दो मेन इंग्रेडिएंट है जो आपको बचाते हैं हार्मफुल रेजेस से, सन से जो एमिट होती है यूवीए एंड यूवीबी। इसका जो अगला इंग्रेडिएंट है दोस्तों उसका नाम है अल्कलाइन बेंजोनेट, बेसिकली जिसे हम साइंटिफिक टर्म में सी ट्वेल्व डैश फिफ्टीन के नाम से भी जानते हैं। ये बेसिकली एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हर sunscreen में तो नहीं पड़ा होता, लेकिन ये अगर पड़ा है तो ये प्लस पॉइंट होता है क्योंकि ये आपकी स्किन को एक नेचुरल मॉइस्चर देने का काम करता है। कई बार क्या होता है ना, सनस्क्रीन बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं होती, वो एकदम व्हाइट कास्ट छोड़ देती है। वो इसीलिए छोड़ते हैं क्योंकि ये जो इंग्रेडिएंट है उनमें पड़ा नहीं होता। अब मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ इसके बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों सबसे पहला जो बेनिफिट है ये SPF 40 with PA triple plus rating के साथ आता है, जो दोनों तरह की रेजेस से आपको बचाता है, UVA and UVB। जो दूसरा बेनिफिट है दोस्तों वो ये है कि ये आपके पोर्स को क्लॉग नहीं करता, मतलब जिनको एक्ने की प्रॉब्लम है उन्हें दिक्कत नहीं आने वाली इस सनस्क्रीन से। जो तीसरा बेनिफिट है दोस्तों ये इवनली स्प्रेड होता है और किसी तरह का व्हाइट रेजिड्यू नहीं छोड़ता, मतलब व्हाइट कास्ट जिसे बोलते हैं वो नहीं छोड़ता। तीसरी चीज ये आपके नॉन कॉमेडोजेनिक होने के कारण आपके पोर्स को ब्लॉक नहीं करती है। और दोस्तों सबसे बढ़िया चीज मुझे ये लगी कि ये वाटर रेजिस्टेंट है, मतलब अगर आपको पसीना वसीना भी आता है तो आराम से ये निकलने वाली नहीं है। तो दोस्तों ये थे इसके बेनिफिट्स। अब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाता हूँ। कंसिस्टेंसी दोस्तों इसकी कुछ इस तरह की आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ पे, और आपको इस तरह से स्प्रेड आउट करके आप देखिए कितने आराम से ये मेरे हाथ पे एब्जॉर्ब हो चुकी है और कहीं पे भी आपको व्हाइट कास्ट देखने को नहीं मिलेगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसको अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों when it comes to sunscreen, ये आपके मॉइस्चराइजर और क्रीम से कहीं ज्यादा लगती है आपके फेस। ये आप एक चम्मच भर के लगानी होती है। जी हाँ, जितनी मैं अमाउंट बता रहा हूँ उतनी, मतलब आपको ऐसे लेना है, दो फिंगर का रूल रखिए, यानी कि इस तरह से इतनी आपको लगानी है। ये एक फिंगर हुई और ये, ये दो फिंगर आपको यूज करनी है सनस्क्रीन अपने पूरे फेस पे। दोस्तों अब मैं इसके डिमेरिट्स के बारे में आपको बता देता हूँ। मुझे पर्सनली इसकी खुशबू ज्यादा पसंद नहीं आई क्योंकि नॉन कॉमेडोजेनिक है तो थोड़ी सी इसमें आपको मेडिकेटेड खुशबू का एहसास होगा। सेकेंडली इसको रीअप्लाई करना पड़ता है, सो मुझे ये डिमेरिट लगता है कि बार बार हमें ये सनस्क्रीन लगानी पड़ती है। और दोस्तों तीसरा जो डिमेरिट है वो ये है कि थोड़ी सी इसकी पैकेजिंग और प्रीमियम हो सकती थी। जितनी अच्छी इसके अंदर जो प्रोडक्ट है उसको बाहर से भी उतना अच्छा बनाया जा सकता था। बाकी price wise it's very good, आप चेकआउट कर सकते हैं, नीचे मैंने लिंक कर दूंगा। काफी अच्छी सनस्क्रीन है और काफी सेफ सनस्क्रीन है। जिनको खासकर एक्ने की दिक्कत है उनके लिए वरदान साबित हो सकती है, because acne वाले लोग समझ सकते हैं कि उनको कितना दिक्कत आती है और वो कुछ भी प्रोडक्ट लगाते हैं अपने फेस पे, वो बूम उनका पिंपल नया निकल जाता है। I can understand you guys. और अगर आपको कोई प्रोडक्ट खरीदना है तो लिंक नीचे मिलेगा, और अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूंगा। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा अब तक चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज इसी तरह का helpful content, fitness and skin care related content मैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, I will see you in the next video guys, bye.